परिचय प्रकाश एक ऐसी वस्तू है जिससे सब परिचित हैं। यह विभिन सुरोतों से प्राप्थ होता है, जिनमें मुक्य है सूर्य। जिने के लिए ज़रूरी उर्जा हमें इसी से मिलती है। इसके बिना जैसा की हम जानते ही हैं, जीवन का अस्तित्व संभव ही नहीं है। उर्जा का वो रूप जो वस्तूओं को देखने में हमारी साहता करता है, प्रकाश कहलाता है। उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। प्रकाश को परिभाशित करना, प्रकाश की प्रकृती को समझना, साधारण तरपंद्वारा प्रकाश के परावर्तन को समझना, परावर्तन के नियम, वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब में अंतर करना. प्रकाश एवं प्रकाश के स्रोत उड़ा का वो रूप जो वस्तुओं को देखने में हमारी सहायदा करता है। प्रकाश कहलाता है। प्रकाश सरल रेखा में चलता है। ये हम में द्रिश्य बोध उत्पन्न करता है। प्रकाश के दोसरोत हैं। चमकीली वस्तुओं और गैर चमकीली वस्तुओं। चमकीली वस्तूएं वे वस्तूएं जो अपना स्वयम का प्रकाश छोड़ती हैं, चमकीली वस्तूएं कहलाती हैं, जैसे सूर्य, लैंप, मुम्बत्ती, इत्यादी गैर चमकीली वस्तूएं वे वस्तूएं जो स्वयम पर पढ़ने वाले प्रकाश को परावर्थित करती हैं, गैर चमकीली वस्तूएं कहलाती हैं, जैसे चंद्रमा, कुर्सी, मेज, इत्यादी प्रकाश की प्रकृती प्रकाश के परावर्थन, अपुवर्थन, विवर्थन तथा अन्य अनेक पहलुओं के बारे में जानने के लिए प्रकाश के सिध्धांतों के आधार पर उसकी प्रकृती को समझना होगा प्रकाश की प्रकृती के दो सिध्धान्थ हैं। प्रकाश का तरंग सिध्धान्थ तथा प्रकाश का कन सिध्धान्थ। एवं ध्रुवी करण। प्रकाश का कन सिध्धान्थ। प्रकाश ऐसे कन से निर्मित होता है जो अत्यंत तीवर गती से एक सरल रेखा में चलते हैं। इसके अभी लक्षण चिन हैं परावर्तन और अपवर्तन। प्रकाश तरंग और कन दोनों के गुण प्रदेशित करता है प्रकाश का सभाव दोहरा होता है प्रकाश का परवरतन किसी वस्तो की सतह पर पढ़ने वाली प्रकाश गिरणों का वापस भिजा जाना प्रकाश का परवरतन कहलाता है चमकदार सतेह वाली वस्तुएं, खुर्दुरी और धुनली सतेह वाली वस्तुओं के अपेक्षा अधिक प्रकाश परावर्तित करती है चांदी प्रकाश की सर्वुत्तम परावर्तक है सपार्ट सतेह से परावर्तन सपार्ट दर्पण कांच का एक पतला, समतल और चिकना फलक होता है, जिसके एक ओर रजत धातों की चमकीली पर्त चड़ी होती है इस रजत पर्त को लाल पेंट के द्वारा संरक्षित किया जाता है आकरिती को समझने के लिए आविशक पदों के अर्थ निमनलिखित है आपतित किरण कहलाती है आपतन बिंदू दर्पण पर आपतित किरण जिस बिंदू पर पड़ती है, उस बिंदू को आपतन बिंदू कहते है परावर्तित किरण दरपन द्वारा प्रकाश की जिस किरण को वापस भीजा जाता है वह परावर्तित किरण कहलाती है सामानने दरपन की सतह के आपतन बिंदू पर इस्थित समकून की रेखा को सामानने कहते हैं यह एक ऐसी रेखा है जो दरपण के आपतन बिंदू पर लंबवत इस्थित होती है। पाश्व परिवर्तन पाश्व परिवर्तन जब सम्तल दरपण के सामने कोई वस्तू रखी जाती है तब वस्तू का दाहिना पाश्व दरपण के बाई ओर और बाया पाश्व दरपण के दाहिनी ओर प्रतीत होता है। किसी वस्तु के पाश्वों और उसके दर्पन प्रतिबिम्ब का यह परिवर्तन पाश्व परिवर्तन कहलाता है। सम्तल दर्पन के संबंध में अभिलक्षन और उप्योग। किसी सम्तल दर्पन द्वारा निर्मित प्रतिबिम्ब के अभिलक्षन। ऐसा प्रतिबिम्ब आभासी होता है, ऐसा प्रतिबिम्ब सीधा होता है, प्रतिबिम्ब का आकार वस्तु के आकार जितना ही होता है, सम्तल दर्पन द्वारा निर्मित प्रतिबिम्ब दर्पन में पीछे उतनी ही दूरी पर होता है, ऐसा प्रतिबिम्ब पाशु परिवर्ति सम्तल दर्पण के उप्योग सम्तल दर्पण के उप्योग प्रियोक्त किया जाने वाला एक खिलोना कहज के टुकडे या छोटे-छोटे मन के बनाने में किया जाता है। परावर्तन के नियम परावर्तन का प्रथम नियम आपतित किरण, परावर्तित किरण और सामान्य ये सब एक ही सम्तल पर स्थित होते हैं। परावर्तन का दूतिये नियम परावर्तन कोण सदैव आपतन कोण के बराबर होता है बिम्ब और प्रतिबिम्ब में अंतर बिम्ब कोई भी वस्तु जो प्रकाश किरणे उत्सर्जित करती है बिम्ब कहलाती है प्रतिबिम्ब प्रतिबिम्ब एक प्रकाशिक प्रकटन है जो किसी बिम्ब से उत्सर्जित हो रही प्रकाश किरणों के किसी दरपन द्वारा परावर्तित होने से उत्पन होता है वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब में अंतर वास्तविक प्रतिबिंब वह प्रतिबिंब जिसे दर्पन पर प्राप्त किया जा सकता है वास्तविक प्रतिबिंब कहलाता है उधारण सिनेमा के परदे पर बनने वाला प्रतिबिंब यह किसी अव्दल दर्पन द्वारा बनता है आभासी प्रतिबिंब वे प्रतिबिंब जिन्हें परदे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता आभासी प्रतिबिंब कहलाते हैं उधारण किसी समतल दर्पन में हमारे चेहरे का प्रतिबिंब यह किसी अव्दल दर्पन द्वारा बनता है क्या आप जानते हैं? दिखाई देने वाले प्रकाश का तरंग देर्थ 380 से 740 नैनो मीटर के मध्य होता है और इसकी आवरिती 405 तेरा हर्ट से 790 तेरा हर्ट के मध्य होती है प्रकाश जो की फोटोन नामक नन्य पैकिटों में निकलता और अफशोशित होता है तरंग और कन दोनों के गुण प्रदशित करता है यह गुण तरंग कन दुईविधता कहलाता है निर्वात में प्रकाश की गती ठीक 29,97,92,458 मीटर प्रतिसेकेंड आ की गई है प्रकाश उत्पर्ण करने वाली प्रक्रियाएं है नगर्णी करण या सिंटिलेशन इलेक्ट्रो ल्यूमिनिसेंस ट्राइब बोलियो मिनिसेंस चरन कोव विकिरण सारांश आएए हमने जो कुछ सीखा है उसे संख्षेप में दोहराएं प्रकाश उर्जा का ऐसा रूप है जो हमें वस्तूओं को देखने के योग्ये बनाता है प्रकाश तरंग और कर्ण दूनों के गुण प्रदशित करता है इस प्रकार प्रकाश की प्रकृती दोहरी होती है किसी वस्तूद्वारा उस पर पढ़ने वाली प्रकाश किरणों का वापस भीजा जाना परावर्तन कहलाता है एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाते समय प्रकाश की दिशा परिवर्तित हो जाने को अपवर्तन कहते हैं। आपतित किरण द्वारा सामाने के साथ बनाए गए कोण को आपतित कोण कहते हैं। किसी बिंब से आ रही प्रकाश किरणे जब किसी दरपन से परावर्तित होकर किसी बिंदू पर मिलती हैं तो प्रतिबिंब बनता है। समतल दरपन में किसी बिंब के पाश्वों और उसके प्रतिबिंब के पलट जाने का प्रभाव पाश्व परिवर्तन कहलाता है।